Hello friends, once again welcome to my channel Jupiter Classes. तो गाइज़ मैंने कल आपसे कहा था कि आज मैं आपका लेक्चर लेकर आऊँगा flora and fauna of Jammu and Kashmir, जो आपके सिलेबस में गाइज़ ऐड हुआ है। इसके अलावा और भी एक टॉपिक है हमारा rivers of Jammu and Kashmir, guys वो भी करवा दूंगा जल्दी, ठीक है, जैसे ही मुझे टाइम मिलेगा। सो गाइज़ देखिए इसकी पीडीएफ, तो गाइज़ इसकी पीडीएफ जो है आपको मैं हमारे TELEGRAM CHANNEL पे शेयर कर दूंगा, प्लस WhatsApp GROUP पे भी शेयर कर दूंगा। सो गाइस अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हैं Instagram पे फॉलो कर सकते हैं, अगर आप हमारा Facebook group ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी ज्वाइन कर सकते हैं गाइस। सो गाइस देखिए आज हम पढ़ने वाले हैं flora and fauna of Jammu and Kashmir. So guys अपना टाइम वेस्ट ना करते हुए बढ़ते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। सो गाइस मेरा नाम है Rohit Sharma. तो गाइस देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले आपको पता होना चाहिए तो गाइस कश्मीर जो है, ठीक है, ये हमारी जो कल्चरल डाइवर्सिटी यहाँ पे बहुत ज़्यादा है, ठीक है, कल्चरल डाइवर्सिटी है यहाँ पे, अलग-अलग कल्चर के लोग रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे फ्लोरा एंड फोना, तो सबसे पहले आपको फ्लोरा एंड फोना के बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। फ्लोरा क्या है और फोना क्या है। वैसे सबसे पहले फ्लोरा को आप फ्लावर से याद रख लीजिए, ठीक है। फ्लोरा यानी कि आपके जो जितने भी प्लांट्स होते हैं, ठीक है गाइस, फ्लोरा को आप किससे याद रखिएगा, फ्लोरा को आप रखिएगा याद किससे, जिससे कि फ्लावर से। फ्लावर क्या गाइस, फ्लावर है हमारे पास, जो फ्लावर होता है वो है हमारे पास प्लांट्स, क्या होता है, प्लांट है, ठीक है। तो अब फोना क्या होते हैं गाइस, फोना होते हैं एनिमल्स, ठीक है, इतना याद रख लीजिएगा आप। तो उसके बाद कुछ तो यहाँ पर हमारे जंगलों में जो क्या बोलते हैं पाए जाते हैं, कुछ हम, कुछों को हम क्या बोलते हैं डोमेस्टिकेट भी करते हैं, उनको पालते भी हैं। ओके गाइस, इसके बाद यहाँ पर प्लांट डाइवर्सिटी भी जो है हमें देखने को बहुत ज़्यादा मिलती है। अभी गाइस मैं आगे आपको दिखाऊंगा एक एक एनिमल्स के बारे में आपको दिखाऊंगा, प्लस उनकी पिक्चर भी मैं यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ गाइस, वीडियो के अंदर तक बने रहिएगा, ठीक है। तो आगे देखिए जो जम्मू एंड कश्मीर की स्टेट जो है गाइस, ठीक है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा रिच डाइवर्सिटी है प्लांट लाइफ की, ठीक है। And on this the people depend for the daily needs of food, ठीक है, जिसके ऊपर लोग जो है अपने खाने के लिए निर्भर रहते हैं, ठीक है, मेडिसिन के लिए निर्भर रहते हैं, फ्यूल के लिए, फाइबर के लिए यहाँ पर लोग क्या रहते हैं, इस पर निर्भर रहते हैं। सो गाइस आगे देखते हैं, यहाँ पे बहुत सारी प्लांट लाइफ, मैंने आपसे पहले कहा बहुत सारी प्लांट लाइफ है यहाँ पे, जिनसे हमें अलग-अलग किस्म के खाने मिलते हैं, ठीक है, अलग-अलग किस्म का हमें खाना मिलता है, ठीक है। और अब देखिए प्लांट जो है हमारा सोशल फैब्रिक जो है हमारा, ठीक है, सोशल फैब्रिक का एक इंटीग्रल पार्ट हम प्लांट्स को कह सकते हैं, ठीक है। Environmental, social and economic values जो होती है प्लांट की, हम इस, हम इसके बारे में अच्छे से वाकिफ़ हैं, ठीक है। अब सीधा मैं आपको आगे, आगे लेकर चलता हूँ, ठीक है। ये आप पीडीएफ में देख लीजिएगा, ये खुद, खुद से पढ़ लीजिए, खुद से पढ़ने का है गाइस। तो आगे देखिए, अब चलते हैं सीधा हम फ्लोरा के बारे में जानते हैं, ठीक है। मैंने पहले आपसे कहा कि फ्लोरा होता क्या है, फ्लोरा को मैंने आपसे क्या याद करवाया, फ्लोरा की एक मैंने ट्रिक बताई, फ्लोरा को फ्लावर से मिलता जुलता है, ठीक है गाइस। तो फ्लावर क्या है हमारे पास, तो फ्लावर गाइस हमारे पास एक प्लांट है, तो गाइस फ्लोरा क्या हो गए, प्लांट्स, ठीक है, ओके। अब देखिए यहाँ पे जो हिमालयन कश्मीर जो है, ठीक है, फ्लोरा जो है हिमालयन कश्मीर के, यहाँ पे तकरीबन कितनी हमें इनकी प्रजातियाँ देखने को मिलती हैं, 3054 यानी कि तीन सौ तीन हज़ार चुरंजा हमें स्पीशीज़ देखने को मिलती हैं, ठीक है। इसमें से हमें अबाउट आठ सौ आठ, आठ सौ अस्सी स्पीशीज़ जो है वो लद्दाख में पाई जाती हैं, ठीक है। अब हम फ्लोरा देखते हैं, जो फ्लोरा है जम्मू डिस्ट्रिक्ट का, ठीक है, उसमें, उसमें हमें 506 स्पीशीज़ देखने को मिलते हैं, ठीक है। गाइस ये मैंने फिगर्स कहीं से उठाई हुई है, अगर कोई ऊपर नीचे होगा सॉरी, ठीक है, फिर भी हमें इस पर ही थोड़ा स्टिक रहना पड़ेगा। ये फिगर जो है, ठीक है, इसमें हमारे एंजियोस्पर्म्स आते हैं, ठीक है गाइस, याद रखिएगा, जिम्नोस्पर्म्स आते हैं, ठीक है, और टेरिडोफाइट आते हैं गाइस, ठीक है। उसके बाद इस स्पीशीज जो है, ठीक है, ये स्पीशीज की लिस्ट जो है डिफरेंट डिस्ट्रिक्ट्स की है, ठीक है, ये मतलब कि अलग-अलग, अलग-अलग क्या होते हैं, अलग-अलग टाइमिंग पे ये अपडेटेड होती रहती है, ठीक है गाइस। उसके बाद जो लोअर, इसमें अगर हम देखेंगे जो लोअर प्लांट्स होते हैं गाइस हमारे पास फंजाई और एल्गी जो होती है, ठीक है, फंजाई और एल्गी जो होती है, ठीक है, इनको अभी भी अच्छे से एग्जॉस्टिवली इनको स्टडी नहीं करा गया है, ठीक है। उसके बाद इंफॉर्मेशन जो होती है माइक्रोफ्लोरा ऑफ, जो माइक्रोफ्लोरा है उसकी इंफॉर्मेशन इसके ऊपर जो होती है आइसोलेटेड रीजन की, ठीक है, वो कुछ प्लांट ऑर्डर्स के लिए और फैमिलीज के लिए यहाँ पर अवेलेबल हमें मिलती देखने को मिलती है, ठीक है। अब जो हम देखेंगे जो वेस्टर्न हिमालयाज के जो गाइस प्लांट्स हैं, ठीक है, वो उनकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी के लिए जाने जाते हैं, ठीक है। ये तो गाइस मैं आपको इंट्रोडक्शन दे रहा हूँ। अभी जब मैं आपको, अ, कुछ प्लांट्स के नाम यहाँ पर बताऊंगा, कुछ चीज़ के नाम बताऊंगा, कुछ एनिमल्स के नाम भी बताऊंगा, तो उनके आपको क्या रखने हैं, उनके आपको सबसे पहले क्या याद रखना है यहाँ पे, उनका आपने रखना है नाम, जो साइंटिफिक नेम है वो आपको गाइस सबसे इंपॉर्टेंट है गाइस, मैं आपको अभी, अभी आगे बताऊंगा, ठीक है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो एरिया जो है हमारा जम्मू एंड कश्मीर का, ठीक है, ये मेडिसिनल और एरोमेटिक प्लांट के लिए, ठीक है, जो हमारे फार्मास्यूटिकल और परफ्यूम इंडस्ट्री के लिए बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करे जाते हैं, ठीक है। तो गाइस ये अभी fifty, fifty six, fifty five species वगैरह हैं, इसके बारे में हम, हम कम देखेंगे। अभी हम जो हमारा इंपॉर्टेंट है वहाँ पर चलते हैं। तो गाइस इसकी पीडीएफ मैंने आपके लिए बना ली है, आप ये पीडीएफ देख सकते हैं। देखिए गाइस यहाँ पे कुछ जो हमारे नेटिव मेडिसिनल प्लांट्स हैं, ठीक है, उनको कल्टीवेशन के लिए यहाँ पर लिया गया है, जिनकी कल्टीवेशन यहाँ पे होती है, ठीक है गाइस। इस प्लांट का नाम याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। प्लांट का, प्लांट का नाम क्या है, डायोस्कोरिया, ठीक है, डेल्टोइडा, ठीक है गाइस। मेरे से अगर, अ, इसकी जो प्रोनाउंसिएशन थोड़ी गलत हुई होगी तो आप करेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है, तो क्योंकि मैं साइंस बैकग्राउंड से नहीं हूँ, ठीक है। डायोस्कोरिया डेल्टोइडा, ठीक है। अब इसको कल्टीवेट किया जाता है कहाँ पे, ठीक है, इट्स ट्यूबर जो सबसे ज्यादा इसमें होता क्या है, इसमें सबसे ज्यादा होता है डायोसजेनिन, और इसमें और ये करता क्या है, ये यील्ड करता है यहाँ पे कॉर्टिसोन, ठीक है, एक ये क्या है, एक स्टीरॉइड हार्मोन की तरह होता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसमें और क्या है, अब देखते हैं, हम चलते हैं पहला जो हमारे पास यहाँ पर पेड़ है चिनार, ठीक है गाइस, ये सबको पता है कि ये क्या है। तो गाइस आप मुझे बताएंगे कि चिनार है क्या, ठीक है। अभी हमारा चिनार क्या है, जम्मू कश्मीर जो यूटी है इसमें चिनार की क्या इंपॉर्टेंस, देखते हैं कितने बच्चे गाइस यहाँ पर बताते हैं, ठीक है। अगर आप आंसर करते हैं तो गाइस मुझे मोटिवेशन मिलती है, तभी फिर मैं आपके लिए और ज़्यादा अच्छी वीडियो लेकर आता हूँ, ठीक है। अभी आगे देखिए, लोकली इसको हम क्या कहते हैं, इंपॉर्टेंट गाइस, इसको आप अपनी नोटबुक पे नोट कर दीजिएगा। लोकली चिनार को हम क्या बोलते हैं, बोनी बोलते हैं, ठीक है, कश्मीरी लैंग्वेज में। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, ठीक है। चिनार ट्री जो है इसकी जो कश्मीर की सिविलाइजेशन है उसमें एक इंपॉर्टेंट प्लेस यहाँ पर ये होल्ड करके रखता है, ठीक है। ऑलमोस्ट हर विलेज में अगर हम देखें, ठीक है, वैली के हर विलेज में देखें तो हमारे यहाँ पर चिनार ट्री देखने को मिलता है, ठीक है। मैंने इसकी पिक्चर इसलिए, इसलिए नहीं लगाई है क्योंकि आप सबने चिनार के पेड़ देखा होगा, ठीक है। आप इसकी ठंडी ठंडी हवाएं जो है इसकी जो क्या होती है, हमारे वहाँ भी, हमारे गांव में भी एक पेड़ है जहाँ पे हम, हम, हम जाकर दिन को बैठते हैं कभी कभी गर्मियों में, तो गाइस बहुत ही आनंद आता है वहाँ पे, यही यहाँ पर लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद अगर हम देखें तो ये अनफॉर्चुनेटली अब हो क्या रहा है रिसेंट ईयर में, अगर हम देखें तो चिनार ट्रीज की जो क्या है, चिनार ट्रीज जो है वो डिक्रीज हो रहे हैं, वो कम हो रहे हैं, वो घट रहे हैं, ठीक है। तो गाइस याद रखना अब ये क्या हो रहे हैं, ये कम हो रहे हैं, ठीक है। However it is heartening to note that the government is making its honest best to stop the illegal fill felling of this great tree of Kashmir, ठीक है। सब, सबसे पहले आपको बता दूं कि चिनार जो है गाइस ये हमारा स्टेट ट्री है, ठीक है, याद रखिएगा, ये हमारा यूटी का अब ट्री है, ये याद रखिएगा, ठीक है। तो अब क्या है, इसलिए यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या किया है, ब-, बहुत सारी स्कीमें इसके लिए क्या की हैं, गवर्नमेंट अपनी ऑनेस्ट एफर्ट कर रही है इसकी इलीगल जो इसको यहाँ पे गिराया जाता है इस पेड़ को, ठीक है, उसको रोकने के लिए। तो गाइस आगे देखते हैं इसमें इसकी और क्या खासियत है। इसका जो साइज होता है गाइस ये बहुत बड़ा होता है, गाइगेंटिक साइज ट्री होता है, फाउंडिंग ये पूरी वैली में बनता है यहाँ पे, इवन कि जम्मू में भी बनता है, ठीक है। इसकी साइंटिफिक नेम जो है गाइस याद रखिएगा, बहुत सबसे इंपॉर्टेंट ये चीज़ है, ठीक है। इसका इंपॉर्टेंट ये चीज़ है कि आपको यह नाम याद रखना ही पड़ेगा, ठीक है। इसका साइंटिफिक नेम क्या है, प्लेटनस ओरिएंटलिस, ठीक है, प्लेटनस, ठीक है, ओरिएंटलिस इसका नाम है। इसकी फैमिली जो है ये क्या है, प्लेटेनी है, ठीक है। इसकी फैमिली जो है ये है प्लेटेनी, इसकी फैमिली है। ये डेसिडुअस ट्री है। तो गाइस अब डेसिडुअस ट्री होता क्या है, ठीक है, डेसिडुअस ट्री क्या होता है, जिसके पत्ते गिरते हैं, ठीक है, जिसके पत्ते गिरते हैं उसे हम कहते हैं डेसिडुअस ट्री, ठीक है। अब इसकी चिनार की, अब चिनार की जो ओरिजिन हुई है तो हमें कहाँ से देखने को मिलती है, तो गाइस हमें वो ग्रीस से देखने को मिलती है, ठीक है। इसका इनक्रेडिबल ब्यूटी जो है इसकी, ठीक है, इसको हम देख सकते हैं। अब इसके बाद ये ट्री जो है इसकी एलिजेंस और एक्सुबरेंस जो होती है वो हमें कब देखने को मिलती है, आटम के महीने में देखने को मिलती है। Though its majesty can be seen all through, अगर इसकी मैजेस्टी को अगर हम देखें तो हमें पूरे साल देखने को मिलती है। तो गाइस इकबाल जो है सबसे आप इनके बारे में जानते हैं, ठीक है, अल्लामा इकबाल, तो ये, ए, ईस्ट के शायर हैं, ठीक है। Traces the warmth of the Kashmir soil to the blaze of chinars its, its nurses in its bosom, ठीक है। ये किसने कहा है, इकबाल ने ये बात कही है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, एवियन डाइवर्सिटी के बारे में, ठीक है गाइस। एवियन डाइवर्सिटी, तो गाइस एवियन क्या होता है, ये बर्ड से रिलेटेड एक वर्ड होता है, ठीक है। जो स्टेट की एवियन डाइवर्सिटी है ये वैरी करती है सीजनली, ठीक है, एंड अवेलेबल डाटा सजेस्ट, और जब भी हमारे पास डाटा अवेलेबल है वो हमें सजेस्ट करता है कि एग्जिस्टेंस यहाँ पे कम से कम 358 स्पीशीज जो है बर्ड्स के, ठीक है, जो 179 जेनरा, ठीक है, उसके बाद 51 फैमिली अंडर 16 ऑर्डर में गाइस ये आते हैं, ठीक है। आपके लिए इसको मैंने हाईलाइट कर दिया है, इसको बोल्ड कर दिया है। स्टेट जो है, इस स्टेट में 14 स्पीशीज, स्पीशीज जो है गाइस एम्फीबियंस की पाई जाती हैं, ठीक है, बिलोंगिंग टू 6 जनरेशंस, ठीक है, 6 जनरेशन से जो बिलोंग करते हैं, 5 फैमिलीज हैं और एक 1 ऑर्डर है। उसके बाद 68 स्पीशीज जो है गाइस यहाँ पर रेप्टाइल्स की पाई जाती हैं, बिलोंगिंग टू 43 जेनरा, ठीक है, 12 फैमिलीज एंड 2 ऑर्डर्स। ओके, आगे देखिए, अवेलेबल डेटा जो है वो हमें सजेस्ट करता है कि 44 स्पीशीज जो है गाइस फिशेज की, ठीक है, बिलोंगिंग टू जो कि 14 जनरेशन से बिलोंग करती हैं, अंडर 5 फैमिली है, अक्सर जो हमारी स्टेट में पाई जाती हैं, ठीक है। अवेलेबल डाटा जो है अभी इसने ये रिवील करता है कि एज मैनी एज यहाँ पर अगर देखा जाए तो 225, ठीक है, 225 स्पीशीज जो है गाइस यहाँ पर इंसेक्ट्स की वो भी पाई जाती हैं, ठीक है। इसके साथ साथ उसकी कुछ सब स्पीशीज भी हैं, ठीक है, जो बिलोंग करती है 136 जेनरा के साथ, ठीक है, 35 फैमिलीज और 4 ऑर्डर जो है हमारी स्टेट में इसमें पाए जाते हैं, ठीक है गाइस। आगे देखिए, जम्मू एंड कश्मीर जो है, ठीक है, जम्मू एंड कश्मीर जो है यहाँ पे बहुत सारे नंबर ऑफ स्पीशीज भी हैं, ठीक है। अभी जो लिस्टेड एज एंडेंजर्ड स्पीशीज, जैसे कि हमारा कश्मीरी स्टैग है जिसे हम हंगुल कहते हैं, इसके बारे में आपको बताऊंगा, ठीक है। इसकी पिक भी गाइस आपको यहाँ पर दिखाने वाला हूं मैं, ठीक है, इसकी इमेज जो होगी वो भी आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, पिक्चर का गाइस समझाने वाला हूं इस वीडियो में, आगे देखिएगा, ठीक है। और स्नो लिपर्ड जो है, जो भी यहाँ पर, अ, टाइम अननोन, पता नहीं है कब से, लेकिन यहाँ पर सर्वाइव कर रहे हैं, ठीक है। अब आप क्या कर सकते हैं, बहुत सारे फैसिनेटिंग एंड एक्सक्विसाइट फॉर्म जो है लाइफ की हम हमारी नेशनल पार्क्स में, तो कैसे आप मुझे बताएंगे, आप एक क्वेश्चन बताएंगे कि जम्मू एंड कश्मीर में टोटल कितनी क्या है, जो हमारे क्या है पार्क्स जो हैं, ठीक है, वो कितनी है, ठीक है। ओके गाइस, आगे देखिए फोना के बारे में थोड़ी सी बात करते हैं, ठीक है। फोना मैंने पहले ही कहा, फोना से एनिमल रख लो, ठीक है। फोना जो है जम्मू एंड कश्मीर के वो भी डाइवर्स हैं, ठीक है। अ, अपनी लोकेशन को देखकर, क्लाइमेटिक कंडीशन को देखकर हमें यहाँ पर बहुत सारे फोनास भी देखने को मिलते हैं। अबाउट 16% अगर आप देखो, मैं इंडियन मैमल्स में, बर्ड्स में, रेप्टाइल्स में, एम्फीबियंस में, बटरफ्लाइज में, वो हमारी इस स्टेट में प्रेजेंट किए जाते हैं, ठीक है। बर्ड्स जो है गाइस बहुत सारा कंट्रीब्यूट करती हैं कॉर्डेट डाइवर्सिटी को, ठीक है, फॉलोइंग बाय द मैमल्स, उसके बाद मैमल्स आते हैं, रेप्टाइल्स, फिशेज, एम्फीबियंस, ठीक है। अभी स्टेट जो है, अभी हमारी स्टेट जो है होम अबाउट 75 स्पीशीज जो है गाइस यहाँ पर मैमल्स की पाई जाती हैं। बिसाइड्स सेवरल सब स्पीशीज यहाँ पर मैमल्स की पाई जाती हैं बिलोंगिंग टू 54 जनरा। ये तो आपके एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा, लेकिन फिर भी यहाँ पर आपके लिए फिगर्स लेकर आया हूँ। कार्निवर्स जो गाइस, अब मुझे देखिए सबसे पहले हमारे को पता होना चाहिए कि कार्निवर्स होते क्या हैं, ठीक है। कार्निवर्स होते क्या हैं सबसे पहले देखिए पता होना चाहिए। कार्निवर्स हार्बीवोर्स, ओमनीवोर्स। तो गाइस कार्निवोर्स क्या होते हैं? जो जानवर मीट खाते हैं, सिंपल से कहूँ। हार्बीवोर्स क्या होते हैं? जो हर्ब्स वगैरह खाते हैं, यानी कि घास खाते हैं। ओमनीवोर्स क्या होते हैं? जो गाइस हमारे पास घास भी खाते हैं, मीट भी खाते हैं, लाइक मैन, आदमी को ले लीजिए, ठीक है गाइस, ओके। अभी आगे चलिए, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए, सबसे पहले आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज मैं यहाँ पर लेकर आया हूं, कश्मीर फ्लाई कैचर। तो गाइस अभी अगर आप करंट अफेयर के साथ जुड़े हुए हैं तो आपने इस बर्ड के बारे में सुना होगा, ठीक है, इस बर्ड के बारे में सुना होगा। अभी रिसेंटली क्या किया गया है, ठीक है, इस बार इस बर्ड के बारे में आपको तो याद रखना ही पड़ेगा। आपके एग्जाम में क्वेश्चन पक्का गाइस, गारंटी, अभी मैं गारंटी देता हूं, ठीक है, इस बर्ड के बारे में क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब आप बोलेंगे सर क्यों पूछा जाएगा, इसलिए क्योंकि अभी रिसेंटली यूटी का बार्ड इसे बनाया गया है, ठीक है, जम्मू कश्मीर यूटी का बार्ड इसे बनाया गया है। इससे पहले क्या था, इससे पहले का भी पता होना चाहिए आपको। इससे पहले जो गाइस यहां पर बार्ड था उसका नाम था ब्लैक नेक्ड क्रेन, ठीक है गाइस, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये भी याद रखेगा, ये भी याद रखेगा, ठीक है। अब इसके बारे में आपको बहुत सारी जानकारी होनी चाहिए, आपका कुछ भी क्वेश्चन यहां से बन सकता है गाइस, ठीक है। Kashmiri fly catcher, Kashmiri fly catcher जो है, कश्मीरी फ्लाई कैचर जो है यहाँ पे इसका जो साइंटिफिक नेम है गाइस पता होना चाहिए, वो क्या है, फिसेडुला सबरुब्रा। क्या है गाइस, फिसेडुला सबरुब्रा। अगर प्रोनाउंसिएशन में गलती होती है सॉरी, ठीक है। ये क्या है, एक स्मॉल पेसेराइन बार्ड है, ये भी याद रखना है कि कौन सा बार्ड है, पेसेराइन बार्ड है, ठीक है। In the fly catcher family, ये फ्लाई कैचर फैमिली से है, ठीक है। फैमिली का नाम भी आपको याद रखना पड़ेगा। मैंने कहा कि इस बर्ड से रिलेटेड आपको जानकारी रखनी पड़ेगी, ठीक है। फैमिली क्या है इसकी, मुस्सी, ठीक है, मस्की कैपिडी, ठीक है। एट वन टाइम, एक टाइम क्या था, इसको एक सब स्पीशीज कहा जाता था, किसकी, रेड ब्रीस्टेड फ्लाई कैचर किसको सब स्पीशीज कहा जाता था, ठीक है। अब उसके कहते क्या थे, उसका साइंटिफिक नेम क्या था, साइंटिफिक नेम था उसका फिसेडुला पारवा, ठीक है गाइस, फिसेडुला पारवा। ये सब स्पीशीज थी किसकी, रेड ब्रेस्टेड फ्लाई कैचर की, लेकिन आज इनकी अपनी एक प्रजाति है, ठीक है। ये एक इंसेक्टिवोरस स्पीशीज है, ठीक है, इंसेक्ट्स को खाता है। Which breeds in the north west Himalaya, जो हमारे कश्मीर रीजन के नॉर्थ वेस्ट हिमालय में ये ब्रीड करता है, ठीक है, इंडियन सब कंटिनेंट के। ये एक माइग्रेटरी बर्ड है, ठीक है, ये एक माइग्रेटरी है। And winters in the hills of, ये विंटर में कहाँ चला जाता है, श्रीलंका की जो सेंट्रल श्रीलंका है उसकी हिल्स में चला जाता है, ठीक है, और इंडिया के वेस्टर्न घाट पर गाइस ये यहाँ पर रहता है गाइस। इसका इंपॉर्टेंट है, इसको इंपॉर्टेंट मार्क कर दीजिए, इसका क्वेश्चन, आपका क्वेश्चन यहाँ से बनने ही वाला है, ठीक है। आगे देखिए, इसके बाद है हमारे पास गाइस कश्मीरी मस्क डियर। आप इसको देख रहे होंगे, ठीक है, इस वाले हिरन को, ठीक। इसका अब साइंटिफिक नेम क्या है, ठीक है, मॉस्कस कपरस, ठीक है, एक इंडेंजर्ड स्पीशीज है, ठीक है, मस्क डियर का एक इंडेंजर्ड स्पीशीज है, ठीक है। ये किसका नेटिव, कहाँ का नेटिव है, अफगानिस्तान, इंडिया और पाकिस्तान में ये पाया जाता है। रिसेंट स्टडीज ये शो करती हैं कि ये जो है वेस्टर्न नेपाल का भी एक नेटिव है, ठीक है, यानी कि वेस्टर्न नेपाल में भी ये जो है मस्क डियर जो है गाइस वहां पर पाया जाता है, ठीक है। ये स्पीशीज जो है ओरिजिनली इसको डिस्क्राइब किया जाता है कि सब स्पीशीज है किसकी, अल्पाइन मस्क डियर की, बट लेकिन आज इसको एक सेपरेट स्पीशीज कहा जाता है, ठीक है। Deer stand at, uh, deer stand at 60 centimetre, ठीक है, ये एक 60 सेंटीमीटर का होता है, ठीक है। इसे हिरन जो होता है ये हमारे पास 60 सेंटीमीटर का होता है, 2.0 फीट, ठीक है, यानी कि 2 फुट लंबा होता है, ठीक है। एंड ओनली मेल्स, ठीक है, जो मेल्स होते हैं उनकी टस्क होती है, ठीक है, सिर्फ मेल्स की टस्क होती है और उनको वो कब यूज करते हैं, जब वो मेटिंग करते हैं, जब उनका मेटिंग सीजन होता है, ठीक है, तो, अ, जब वो अपने फीमेल, फीमेल के साथ कंपीट करते हैं, अ, समझ रहे होंगे आप यहाँ पर क्या बात कही गई है, ठीक है, तब अपनी वो फीमेल्स को यानी कि अपनी टस्क को यहाँ पर यूज करते हैं। ओके गाइस, आगे देखते हैं स्नो लिपर्ड। देखिएगा ये पिक्चर आपके लिए यहाँ पर रखी गई है, ठीक है, पिक्चर को देख लीजिए। स्नो लिपर्ड है क्या, पेंथेरा अनसिया, उनसिया पढ़ लीजिए, पेन, बस आप ये नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है, जो भी है, पेंथेरा उनसिया पढ़ लीजिए, अनकिया पढ़ लीजिए, ठीक है। इसको हम और क्या नाम से जानते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ऑन्स, ठीक है, ये एक लार्ज कैट है, नेटिव कहाँ का है, माउंटेन रेंज जो है सेंट्रल और साउथ एशिया की। तो वैसे एक बात बता दो यहाँ पर, अभी कुछ दिनों तक आपको हमारी एप्लीकेशन मिल जाएगी, ठीक है, Jupiter classes study with Rohit, Rohit के नाम से आपको एक एप्लीकेशन मिल जाएगी गाइस, तो वहां पर आप ये वीडियो डायरेक्टली गाइस वहां पर देख सकते हैं, ठीक है गाइस। तो ओके आगे देखिए, it is listed as vulnerable, ठीक है, इसको वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है ऑन the जो आई यू सी एन, ठीक है, आई यू सी एन की जो रेड लिस्ट होती है वहां पर इसको क्या रखा गया है, वल्नरेबल कैटेगरी में रखा गया है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, because क्योंकि इसकी जो ग्लोबल पॉपुलेशन जो है, ठीक है, उसको एस्टिमेट किया जा रहा है कि वो 10,000 के नंबर से कम हो चुके हैं, ठीक है, मैच्योर इंडिविजुअल 10,000 से कम है, ठीक है, और ये भी एक्सपेक्ट किया जाता है कि ये 10% 2040 तक कम हो जाएंगे। तो गाइस 10% अगर 10,000 में से कम हो गए तो गाइस पता ही है कितना होता है, ठीक है, अब बताने के परसेंटेज पढ़ाऊंगा नहीं मैं आपको मैं, ठीक है। इट इज थ्रेटेंड, अब ये इनकी डिक्लाइन, डिक्लाइन होगा क्यों, ठीक है, क्यों होगा, क्योंकि इनकी पोचिंग होती है गाइस, ठीक है, एंड हैबिटेट डिस्ट्रक्शन फॉलोइंग, और इनका हैबिटेट जो है, जो यहाँ जहां पर ये रहते हैं उसको डिस्ट्रक्ट कर दिया जाता है। किस, कैसे डिस्ट्रक्ट हो रहा है भैया, ठीक है, जो हमारे इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट होती है, जैसे कि हमने रोड्स बना दी, बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स बना दी, हमने कहीं पे फैक्ट्रीज लगा दी, उसकी वजह से क्या होती है गाइस, इनका हैबिटेट डिस्ट्रक्शन होता है, ठीक है। अब इसका it इनहैबिट्स, ये रहता कहाँ पे है? Alpine and sub alpine zone जो होते हैं हमारे वहां पर रहता है, जो कितनी एलिवेशन पे है, कितनी ऊंचाई पे है, 3000 से 4500 मीटर की ऊंचाई पर गाइस ये होता पाया जाता है, ठीक है। रेंजिंग फ्रॉम अगर हम देखें कहां से कहां तक, eastern Afghanistan, Himalayas, Tibetan plateau to वहां से लेकर southern Siberia, Mongolia, western China में गाइस ये पाया जाता है, ठीक है। अगर हम अगर हम देखें तो जो नॉर्दर्न पार्ट जो है इसकी रेंज का, in the countries in the northern part of its range it also lives at lower elevation, ठीक है। जो अ, हमारी नॉर्दर्न पार्ट होते हैं तो वहां पर ये लोअर एलिवेशन में भी गाइस पाया जाता है। ओके गाइस, आगे देखिए वाइल्ड गोट, ठीक है गाइस, इसको आपने देखा होगा कहीं मारखोर करके आपने पढ़ा होगा, ठीक है। इसके बारे में देखिए, वाइल्ड गोट जो है इसका नाम साइंटिफिक इंपॉर्टेंट है, मैंने पहले ही कहा था स्टार्टिंग में ही, ठीक है। कैप्रा इगैग्रस, ठीक है, कैप्रा एगैग्रस ये गोल्ड गोट की एक स्पीशीज है, ठीक है, बकरे की एक स्पीशीज है, ठीक है। ये जंगलों में रहता है, श्रब लैंड्स में रहता है और राकी जो जहां पे पथरीले इलाके होते हैं वहां पर रहता है, ठीक है। Ranging from Turkey sorry Turkey and the Caucasus in the west to Turkmenistan, Afghanistan and Pakistan in the east, ठीक है, यहां पर यह पाया जाता है, ठीक है। अभी इसको जो आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है, ठीक है, इसको यहाँ पे एज इसको थ्रेटेंड बताया गया है, ठीक है। अब ये एक्सटिंक्शन की कगार पे है, ठीक है, and is threatened by destruction and degradation of the habitat, क्योंकि उसके हैबिटेट को क्या कर दिया गया है, डिस्ट्रक्ट कर दिया है, डिग्रेड कर दिया गया है, ठीक है। ये जो हमारे डोमेस्टिक गोट है उसकी एक इंसिस्टर हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। आगे देखिए कश्मीरी स्टैग, देखो कितनी प्यारी सी इमेज यहां पर इसकी लगा दी है, जाके आपको भूले ना, ठीक है। कश्मीरी स्टैग के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। कश्मीरी स्टैग है क्या, इसका जो साइंटिफिक नेम है वो क्या है, कैरवस कैनाडेंसिस हंगलू, ठीक है, कर्वस कैनाडेंसिस हंगलू, इसको हम हंगुल भी कहते हैं, ठीक है। ये सब स्पीशीज है किसकी, जो एल्क नेटिव जो है कश्मीर के, उसकी एक सब स्पीशीज है। इंपॉर्टेंट पॉइंट गाइस यहां पर नोट कर दीजिएगा, ठीक है। It is found in dense riverine forest, ये हमें डेंस रिवराइन फॉरेस्ट में पाए जाते हैं, जो हाई वैलीज हैं हमारे कश्मीर वैली की, ठीक है, उसके माउंटेन में ये पाए जाते हैं। और नॉर्दर्न चंबा डिस्ट्रिक्ट में गाइज ये पाए जाते हैं हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। कश्मीर में देखें तो गाइज हमारे जो दच्छीगाम नेशनल पार्क है, मैंने आपसे क्वेश्चन पीछे ही पूछा है कि हमारी टोटल नेशनल पार्क कितनी है जम्मू कश्मीर में, ठीक है। अगर हो सके तो उनके नाम भी गाइज लिख लीजिएगा, ठीक है। एक का नाम अपने यहाँ पे देख लिया, दच्छीगाम नेशनल पार्क, ठीक है, जहां पे इसको प्रोटेक्शन मिलती है, ठीक है, but elsewhere it is more at risk, लेकिन बाकी जगह देखें तो ये बहुत ही रिस्क में गाइस हमें एनिमल देखने को मिलता है। सो गाइस आगे देखिए, अब यहाँ पे दूसरा गेम बर्ड्स, कुछ हमारे पास गेम बर्ड भी हैं जम्मू में, जिसमें इसको हम चकोर बोलते हैं, ठीक है, आपके घर में भी आई थिंक होगा, एक इसका नाम ये याद रखेगा, ठीक है, इलेक्टोरिस ग्रेस, ठीक है, इलेक्टोरिस ग्रेस, स्नो पार्ट्रिज, चकोर, ठीक है, उसके बाद फिजेंट, मोरनी, और जो हमारे पास पीकॉक्स होते हैं, ठीक है, ये गेम बर्ड्स गाइस यहाँ पे पाए जाते हैं, जम्मू में हमें देखने को मिलते हैं। डेंस फॉरेस्ट जो है कश्मीर के are a delight to the sport lovers, ठीक है, ये हमारे स्पोर्ट लवर्स के लिए क्या है, एक डिलाइट है, ठीक है, एंड एडवेंचर्स फॉर होम, और ये उनके लिए एडवेंचर्स फॉर होम, उनके लिए एडवेंचर्स हैं, ठीक है, स्पोर्ट लवर्स के लिए और एडवेंचर के लिए जो घने जंगल हैं यहाँ के, वो बहुत ही खुशी की बात होती है, ठीक है। देर आर, और यहाँ पे ibex, snow leopard, musk deer, wolf, red bear, black bear and leopard guys यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। विंग्ड गैम्स, इसमें कुछ अगर हम विंग्ड, विंग्ड गैम्स देखें, ठीक है, विंग्ड गैम इंक्लूड्स में कौन से कौन से आते हैं, डक्स, गूज, पार्ट्रिज, चकोर, फीजेंट, ठीक है, wagtails, herons, water pigeons, warblers and doves, ठीक है, याद रखिएगा। इसके बाद अगर हम जो लद्दाख के एरिड डिजर्ट के बारे में देखें तो वहां पर कुछ 240 स्पीशीज जो है लोकल एंड माइग्रेटरी बर्ड्स की वो आइडेंटिफाई करी गई है, जिसमें ब्लैक नेक्ड क्रैन भी है जो अभी रिसेंटली क्या है जिसको चेंज कर दिया गया है। ये हमारा पहले क्या था, ये हमारा स्टेट का बर्ड था, अभी रिसेंटली चेंज कर दिया गया है। तो गाइस क्वेश्चन, यहाँ पर एक क्वेश्चन आपके लिए है कि आप मुझे बताएंगे उसका नाम क्या है जो अभी रिसेंटली गाइस क्या किया गया है, इसको रिसेंटली अभी स्टेट का बर्ड बना दिया गया है, ठीक है। अब लद्दाख में अगर हम देखें तो वहां पे याक पाया जाता है, हिमालयन आइबेक्स पाया जाता है, तिब्बतन एंटीलोप पाया जाता है, ठीक है, स्नो लिपर्ड पाया जाता है, वाइल्ड एज पाया जाता है, रेड बियर और गैजेल वहां पर पाए जाते हैं, ठीक है गाइस। अब देखिए कुछ national park, important national park है, वो भी आपको डिस्कस करूंगा यहाँ पर, ठीक है। क्वेश्चन तो मैंने पूछा है, वैसे आपको कितने नेशनल पार्क को बताएंगे मुझे, ठीक है। दच्छीगाम नेशनल पार्क के बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए, ठीक है। दच्छीगाम नेशनल पार्क जो है ये अराउंड 22 किलोमीटर जो है हमारे श्रीनगर से दूर है, ठीक है। एरिया इसका कितना है, 141 स्क्वायर किलोमीटर इसका एरिया है गाइस, ठीक है। लोकेटेड कहां पर पाया जाता है, माउंटेन्स के बीच में ये पाया जाता है, उनके बीच में पा-, पाया जाता है, ठीक है। There is a huge variation, यहाँ पे बहुत सारी वेरिएशन हमें देखने को मिलती है इस, इस, इस पार्क में, ठीक है गाइस, ओके। अब आगे देखिए यहाँ पे इसको क्या किया गया है, इसके डिफरेंस की वजह से, ठीक है, तो इसको दो रीजन में डिवाइड कर दिया गया है, upper region and lower region, ठीक है। ये पार्क जो है मैं विदाउट डाउट एक मोस्ट सीनिक है ऑफ ऑल द पार्क, जितने भी पार्क है हमारी स्टेट में उनमें से एक बहुत ही अच्छी, अच्छी पार्क हमें देखने को मिलती है यहाँ पे, ठीक है। एनिमल जो है यहाँ पे सबसे ज्यादा मोस्ट फेमस एनिमल जो है यहाँ पे इंडेंजर्ड स्पीशीज वो क्या गाइस, हंगुल, जिसको हम कश्मीरी स्टैग भी कहते हैं। ओके गाइस, आगे देखिए अदर एनिमल, और जो यहाँ पे दूसरे एनिमल पाए जाते हैं इस पार्क में, तो गाइज वो है मस्क डियर, उसके बारे में भी आपको मैंने बता दिया, ठीक है। Brown bear, leopard, jungle cats and many more बाकी सारे यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। अब ये पार्क जो है यहाँ पे बहुत सारे रेयर और स्प्लेंडेड लुकिंग बर्ड्स भी पाए जाते हैं, जिनके नाम क्या है guys, black bulbuls, cinnamon sparrows, Himalayan monals and Kashmiri fly catcher का इसको रेड में कर दिया यहाँ पे, इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको याद रखिएगा इस पॉइंट को, ठीक है गाइज, अगर वीडियो अच्छी लगती है ना वीडियो को लाइक भी कर दीजिए कीजिएगा, ठीक है गाइज। ओके, आगे देखिए गुलमर्ग बायोस्फीयर के बारे में आप जान लीजिए, ठीक है, गुलमर्ग बायोस्फीयर के बारे में आप थोड़ा सा जान लीजिए, ठीक है। ये पार्क है, ठीक है, यहाँ पर हर एक चीज पाई जाती है, ठीक है। अगर हम फ्लोरा से देखें, फ्लोरा से पाना फौना तक देखें और वहां से एवी फौना तक देखें, वो भी यहाँ पर पाए जाते हैं। गुलमर्ग बायोस्फीयर जो है ये 48 किलोमीटर जो है श्रीनगर से दूर है, ठीक है, और यहाँ पे इसका एरिया जो है गाइस 180 स्क्वायर किलोमीटर का है, ठीक है। इस पार्क का इस, इस पार्क ने इसलिए इतना नाम कमाया है क्योंकि यहाँ पे क्या है, यहाँ पे प्रोटेक्ट किया गया है बहुत सारे जानवरों को जो वहाँ पर पाए जाते हैं, देखिए जैसे कि मस्क डियर, ठीक है, hangul, brown bear, leopard and black bear को प्रोटेक्ट करा गया है, ठीक है। बहुत सारे पार्क जो है, most of the parks covered in forest consisting mainly of conifers, ठीक है। यहाँ पे फॉरेस्ट देखें, कॉनिफर्स भी देखने को मिलते हैं, यानी कि कॉनिफर्स क्या होते हैं, वो वाले प्लांट, वो वाले ट्रीज होते हैं जिनके जो, जिनके जो लीव्स होते हैं, लीव्स होते हैं तो गाइस वो एक पत्ते उनका ना, उनकी वो सुई की तरह वो तेज होते हैं, ठीक है। उसके बाद, उसके बाद कॉमन बर्ड जो होते हैं जो आप यहाँ पर देखोगे वो क्या है, ग्रिफॉन वुल्चर, मोनाल, कोकलाज, ठीक है, यूरोपियन हुप, यहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं best time to come here is between, यहाँ पे सबसे अच्छा टाइम जाने का कौन सा है, सितंबर और मार्च के बीच में आप यहाँ पर जा सकते हैं, ठीक है, फॉर मैमल्स, हम नहीं, मैमल्स, ठीक है, and March to May for birds, ठीक है, मार्च से मई में, मई में यहाँ पर बर्ड्स के लिए अच्छा समय यहाँ पर जाने के लिए है, ठीक है गाइस। तो ये थी हमारी आज की वीडियो गाइस, आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो गाइस आपके लिए बड़ी मेहनत से वीडियो बनाई है गाइस, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए या ना कीजिएगा, इट डिपेंड्स ऑन यू. अच्छी लगती है वीडियो गाइस, ऐसे लेक्चर मैं आगे आपके लिए लाने वाला हूँ गाइस। वीडियो को शेयर कीजिएगा अगर आपको अच्छी लगी है तो आपके दोस्त भी इससे कुछ सीखें गाइस। तो गाइस वीडियो खत्म करता हूँ यहाँ पे। Thank you, God bless you all, love you all, जय हिंद।